Hello friends, classy cooking with Pratibha में आपका स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्थ और हेल्दी होंगे। आज हम मावा का जलेबी बनाने वाले हैं, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं बनाना। इसके लिए हमें मावा चाहिए, कॉर्नफ्लोर। ये मावा मेरा फ्रिज में था, इसे दो तीन घंटे पहले निकाल ली हूँ मैं। ये नॉर्मल हो गया है। अब इसे हम तोड़ के मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड करेंगे। तो इस प्रकार से टुकड़ों में तोड़ लीजिएगा इसे। अब हम इसमें कॉर्नफ्लोर डालेंगे। कॉर्नफ्लोर 100 ग्राम है, ये पूरा मैं डाल रही हूँ। मावा 300 ग्राम के करीब है। अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। ये देखिए हमारा ग्राइंड हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, दो टेबल स्पून। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करिएगा, मावा के हिसाब से इसमें पानी ऐड करना होता है। अब हम इसे फिर से ग्राइंड कर लेंगे। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे, बाउल में सभी को इस प्रकार। ये देखिए हमारा डो टाइप का बन के रेडी है। अब हम इसमें थोड़ा और पानी डाल देंगे। अब हम इसे हाथों की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करना है। अब हम इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे, चुटकी भर, दो चुटकी के करीब है। अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको भी, और थोड़ा और पानी डाल करके हम इसे अच्छे से बैटर तैयार करेंगे। इसे तैयार करने के लिए सेवन टेबल स्पून पानी यूज़ किया है मैंने। इसकी कंसिस्टेंसी इस प्रकार होनी चाहिए। इसको इस प्रकार हाथों से दबाने से ना इस प्रकार निकलना चाहिए, इस प्रकार। तब आप पॉलीथीन में डाल के बनाएंगे ना तो अच्छे से निकलेगा, भुरभुरा सा नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा इस प्रकार निकलना चाहिए। हमारा बैटर बन के रेडी है, ये देखिए। अब हम इसे ढक के आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। अब इधर हम चाशनी बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कप चीनी लिया है और एक कप ही पानी ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने कम मात्रा में बना रही हूँ मैं चाशनी, क्योंकि मेरा चाशनी पहले से बचा हुआ है। अब हम इसमें इलायची पाउडर ऐड कर लेंगे, एक चम्मच के करीब। एक उबाल आएगा तो अब हम इसे पाँच मिनट तक पकाएंगे। फिर हमारा चाशनी बन के रेडी है। इस प्रकार होना चाहिए इसकी चिकना सा, इसमें तार वार नहीं बनाना रहता है। ये हमारा बन के रेडी है।
ये पहले का बचा हुआ मेरा चाशनी है, इसको भी हम इसी में अभी ऐड कर देंगे बंद करने के बाद। अगर आपका चाशनी पहले से बचा हुआ है और फ्रिज में रखा है तो इसको पहले ही रूम टेम्परेचर पर ले आइए, उसके बाद डाल करके आप रख सकते हैं। ये हमारा बन के रेडी है चाशनी। इसे बनाने के लिए मैंने टाटा सॉल्ट का लिया है पॉलीथीन, इसमें इजीली बन जाता है। इसको हम इस प्रकार से गिलास में रख लेंगे। अब हम इसमें बटर ऐड करेंगे, डाल देंगे। आधा बटर को हम इसमें डाल देंगे। जितना आए उसमें इजीली उतना ही डालिएगा आप। ये आधा आ जाएगा आराम से। अब हम इसे इस प्रकार कर लेंगे अच्छे से और इस प्रकार से मोड़ते हुए हम इसमें रबड़ लगा लेंगे। इस प्रकार रबड़ करने से सिक्योर हो जाता है, ये ऊपर से निकलता नहीं है, तो आप रबड़ अवश्य से कर लीजिएगा। अब हम इसे कट कर लेंगे। गैस पे मैंने पैन चढ़ा दिया है। मीडियम गरम होना चाहिए, एकदम तेज़ गरम नहीं होना चाहिए। इसे मीडियम गरम करना रहता है और इस प्रकार हमें बनाना है। ये बहुत ही इजीली बन जाएगा, आपसे भी बहुत ही सरल है। बस इस प्रकार करना है और चम्मच से कट करते जाइएगा। एक बार करने के बाद चम्मच से इस प्रकार आप पहली बार में इसे परफेक्ट बना पाएंगे, मेरी गारंटी है ये। जिस प्रकार मैंने बताया है उसी प्रकार बनाइएगा। इसे मीडियम फ्लेम में ही सेकना रहता है। इसे इस प्रकार पलटते जाएंगे। इसे हमें थोड़ा डार्क ही सेकना रहता है, फ्राई करना रहता है। तो इसे इस प्रकार पलटते जाइए और मीडियम फ्लेम पे सेकते जाइए। ये हमारा डार्क ब्राउन हो चुका है सभी तरफ अच्छे से। हमारा रेडी है ये। अब हम इसे चाशनी में ऐड करेंगे। चाशनी गुनगुनी होनी चाहिए, एकदम गर्म नहीं होनी चाहिए। गुनगुनी चाशनी में हम इसे डालेंगे इस प्रकार। अब इसे चम्मच की सहायता से हम पलट लेंगे।
अब हम इसी प्रकार दूसरा बैच भी डाल देंगे और जब तक ये सिकता है तब तक उसको चाशनी में डूबे रहने देंगे। फिर जब इसको डालेंगे तो उसको निकाल लेंगे पहले वाले mawa jalebi को। तो कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी? अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।